और लेट चेक इट आउट गाईज, स्वागद है आपका स्टोन टेक में, दोस्तों जैसे कि आपको पता ही होगा कि उपो ने कुछ ही टाइम पहले अपने काफी तगड़े स्पेक्स वाला 5G स्मार्टफोन इंडियन मार्केट में लॉंच किया था, जिसका नाम था उपो रि है इंडियन मार्केट में, अब रियल्मी ने इसी के कॉंपेटिशन में अपना एक किलर स्पेक्स वाला 5G स्मार्टफोन लॉंच कर दिया है, जिसका नाम है रियल्मी 13 Pro Plus, तो आज किस वीडियो में हम कंपेर करेंगे इनी दोनों मुबाइलों को, और जानेंगे के फीचर् आज है, अपको 117 इंचेस के Amolet display देखने को मिलेगी, अगर बात करें ष्क्रीन देंसेटे की तो दोनें मुबाइल में आपको 394 PPI icon density देखने को मिलेगी, अगर बात करें फ्रेश येटक्शन लॉडों ग्लास她कोista इनी प्रेश्ट्रेट 502iter प्रेश्टेट की तो दोने मोबाल में आपको 120Hz से रिफ्रेश्टेट देखने को मिलेगा, अगर बात करें बिल्ड क्वालिटी की तो आपको दोने मोबाल में फ्रेंट ग्लास, बैक और फ्रेम आपको प्लास्टिक देखने को मिलेगा, अगर बात करें ऑपरेटिंग सिस्ट अगर बात करें दोनों मुबालों के ग्राफिक्स की तो Realme में आपको Adeno 710 GPU देखने को मिलेगा, वहीं OPPO में आपको Mali G650 MC2 GPU देखने को मिलेगा, ओवराल देखाया है तो दोस्तों प्लैटफोर्म यहाँ पर आपको Realme का काफी बेटर देखने को मिलेगा, अगर बात करें अगर बात करें इंटर्नल मैमोरी की तो दोनों ही मुबाल में 256GB और 512GB के वेरेंटस आपको देखने को मिलेगा, अगर बात करें दोनों मुबालों के कमरा सेगमेंट की तो Realme में 50-50 और 8MP का टिबल केमरा सेट अब होगा, वहीं OPPO में आपको 58.2 मेगा पिक्सल का टेपल कैमरा सेट अप देखने को मिलेगा यहाँ पर कैमरा सेग्मेंट आपको रियल्मी का काफी बेटर देखने को मिलेगा अगर बात करें सेल्फी कैमरे की तो दोने मुबाइल में आपको 32 मेगा पिक्सल का फ्रेंट कैमरा देखने को मिलेगा अगर बात करें sound quality की तो दोने mobile में आपको stereo speakers देखने को मिलेंगे और दोने mobile में आपको 3.5mm jack का feature भी देखने को नहीं मिलेगा अगर बात करें fingerprint sensor की तो दोने mobile में fingerprint sensor आपको android display देखने को मिलेगा और दोने mobile में आपको 2.0 tap see USB port भी देखने को मिल जाएगा अगर बात करें इंफ्रा रेड पोर्ट और NFC की तो Realme में इंफ्रा रेड पोर्ट का फिचर आपको देखने को नहीं मिलेगा वहीं NFC का फिचर आपको देखने को मिल जाएगा वहीं उपो में आपको infrared port और NFC दोनों के फीचर देखने को मिल जाएंगे अगर बात करें बैटरी सेग्मेंट की तो Realme में 5200 mAh के LAP बैटरी आपको देखने को मिलेगी वहीं उपो में आपको 5000 mAh के LAP बैटरी देखने को मिलेगी चार्जिंग की बात करें तो दोनों मुबाल में आपको 80W के फास्टर चार्जिंग का फीचर देखने को मिलेगा और अगर बात करें दोनों मुबालों के कलर्स की तो Realme में गोल्ड और ग्रीन कलर्स आपको देखने को मिलेगे वही उपो में, ब्राउन पिंक और सिलवर कलर्स आपको देखने को मिलेंगे अगर बात करें दोने मुबाइलों के प्राइस की तो दोने मुबाइल का प्राइस 32,999 होगा तो दोस्तो ये था इंदोने मुबाइलों का Complete comparison ओवरल दिखाए तो दोश्तों दोनी मुबैल में काफ़ी तगड़े फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे और mostly फीचर्स आपको दोनी मुबैल में एकदम सेम भी देखने को मिलेंगे major difference आपको इन दोनों मुबैलों के platform और camera segment में देखने को मिलेगा जिसमें आपको Realme 13 Pro Plus काफ़ी बेटर देखने को मिलेगा तो इस comparison का clear winner होगा Realme 13 Pro Plus अगर आपको वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी on कर लेना और कमेंट करके बताने के आपको वीडियो कैसा लगा तब तक के लिए इतना ही मिलते अगले वीडियो में